नमस्कार दोस्तों, मैं Sumit sangwan स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं difference between circularity and ovality. दोस्तों ये एक बेसिक टॉपिक है, लेकिन कन्फ्यूजन इसमें बहुत ही ज़्यादा रहता है। तो चलिए शुरू करते हैं कि circularity क्या होती है। दोस्तों circularity एक टू डी टॉलरेंस है जो कंट्रोल करती है किसी सर्कुलर ऑब्जेक्ट की राउंडनेस को। यानी कि हम ये चेक करते हैं कि जो सर्कुलर ऑब्जेक्ट है वो कितनी राउंड शेप में है, वो कितनी परफेक्ट शेप में है, उसमें कोई एरर तो प्रेजेंट नहीं है। जितना एरर प्रेजेंट होगा वो होगी circularity, ठीक है। और ovality क्या होती है? ovality होती है difference between maximum diameter minus minimum diameter. जो मैक्सिमम डायमीटर और मिनिमम डायमीटर का जो डिफरेंस होता है वो होता है ovality, ठीक है। <clears throat> दोस्तों अगर मैं बात करूं मैथमेटिकल टर्म में तो circularity और ovality दोनों ही अलग-अलग होती है, क्योंकि circularity किसी सर्कुलर शेप की कैलकुलेट होती है और ovality किसी ओवल शेप की कैलकुलेट होती है। लेकिन अगर मैं बात करूं इंजीनियरिंग टर्म में तो दोनों ही ऑलमोस्ट सेम होता है, क्योंकि किसी भी डायमीटर में, किसी भी सर्कुलर ऑब्जेक्ट में हम किसी कोई भी एरर को अलाउ नहीं करते हैं। एरर प्रेजेंट होता है लेकिन एक टॉलरेंस में प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो दोनों ही ऑलमोस्ट सेम होता है, लेकिन इनके मेजरमेंट मेथड जो है वो अलग-अलग होते हैं। ovality को कैसे मेजरमेंट करते हैं कि मान लीजिए कोई आपका डायमीटर है, उसकी ovality चेक करनी है, कैसे चेक करेंगे? एपीजी से जो मैक्सिमम डायमीटर और माइनस मिनिमम डायमीटर का जो डिफरेंस आएगा वो होती है ovality, ठीक है। और circularity को कैसे मेजरमेंट करते हैं, चलिए डिस्कस करते हैं। मान लीजिए ये कोई सिलेंड्रिकल फॉर्म में कोई रोड है, इसकी हमें circularity चेक करनी है किसी एक पॉइंट पे। तो कैसे चेक करेंगे? सबसे पहले circularity को चेक करने के लिए हमें कोई भी डेटम की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, ठीक है। तो सबसे पहले इसको चेक करेंगे, वी ब्लॉक पे रखेंगे। वी ब्लॉक पे रखने के बाद हाइट गेज की सहायता से हम डायल को किसी एक पॉइंट पे ज़ीरो करेंगे। ज़ीरो करने के बाद इस रोड को मैनुअली बाई हैंड रोटेट करेंगे, तो जितना डायल में डिफ्लेक्शन आएगा वो हो जाएगा इसकी circularity. सपोज that मुझे पॉइंट वन पे चेक करनी है circularity, तो मैं पॉइंट वन पे डायल को सेट करूंगा और मैनुअली बाई हैंड इसको रोटेट करूंगा। सपोज that कि डिफ्लेक्शन आया प्लस में दस माइक्रोन और माइनस में आठ माइक्रोन, तो पॉइंट वन पे circularity हो गई अठारह माइक्रोन का, ठीक है। अगर मैं इस पे ovality चेक करूं तो मैं इसका मैक्सिमम डायमीटर चेक करूंगा और मिनिमम डायमीटर चेक करूंगा। सपोज that maximum diameter आया ट्वेंटी पॉइंट जीरो वन और मिनिमम डायमीटर आया ट्वेंटी पॉइंट जीरो जीरो, तो जो ये दस माइक्रोन का जो डिफरेंस है ये हो जाएगी ovality, ठीक है दोस्तों। लेकिन अगर मैं इसकी कंप्लीट क्रॉस सेक्शन एरिया को मैं कवर करता हूँ circularity चेक करते करते, तो वो हो जाएगा इसकी cylindricity. Suppose that cylindricity check करने के लिए मैंने पॉइंट वन पे, पॉइंट टू पे और पॉइंट थ्री पे circularity को चेक किया, ठीक है। पॉइंट तीन पॉइंट पे मैंने इसके ऑलमोस्ट ओवरऑल लेंथ को, ओवरऑल क्रॉस सेक्शन एरिया को कवर कर लिया।
पॉइंट वन पे circularity आई अठारह माइक्रोन, पॉइंट टू पे circularity आई आठ माइक्रोन और पॉइंट थ्री पे circularity आई सात माइक्रोन, ठीक है, सॉरी ट्वेंटी फाइव माइक्रोन, ठीक है। तो इसकी cylindricity क्या हो जाएगी? cylindricity हो जाएगी जो हाईएस्ट डिफ्लेक्शन आएगा प्लस साइड में और हाईएस्ट डिफ्लेक्शन आएगा लोअर साइड में, दोनों को ऐड करने के बाद जो रिजल्ट निकलेगा वो हो जाएगी इसकी cylindricity. प्लस में हाईएस्ट डिफ्लेक्शन कितना आया बीस माइक्रोन और लोवेस्ट डिफ्लेक्शन कितना आया आठ माइक्रोन, तो जो cylindricity हो जाएगी वो हो जाएगी इसकी अट्ठाईस माइक्रोन में, ठीक है। तो cylindricity क्या होती है दोस्तों, डेफिनेशन नोट कर लेना, it specifies the roundness and straightness, ठीक है। circularity क्या होती है, किसी एक पॉइंट पे राउंडनेस को स्पेसिफाई करती है। cylindricity क्या होती है, राउंडनेस के साथ स्ट्रेटनेस को भी स्पेसिफाई करती है, ठीक है। क्लियर हो गया दोस्तों cylindricity और circularity और ovality को, ठीक है। अब दोस्तों एक बात और, सपोज that आपको ड्राइंग में हमेशा circularity का सिंबल दिया होता है और उसकी टॉलरेंस दी हुई होती है, ठीक है। लेकिन क्या कभी ड्राइंग में ovality का सिंबल आपने देखा है? नहीं। तो आप इसकी ovality को कितनी टॉलरेंस में आप इसको कंट्रोल करोगे? हम इसका डायमीटर दे दिया बीस एम एम प्लस माइनस बीस माइक्रोन की टॉलरेंस दे दी, और इसकी circularity को कंट्रोल करना है तीस माइक्रोन में, तो इसकी ovality को कैसे कितना कंट्रोल करोगे? चलिए मैं बताता हूँ। ovality को कंट्रोल करने के लिए जो हमारे डायमीटर की टोटल टॉलरेंस दी हुई होती है उसका वन थर्ड जो आता है वो होता है इसकी ovality को कंट्रोल करने का तरीका। मान लीजिए टोटल टॉलरेंस हो गई इसकी चालीस माइक्रोन प्लस माइनस बीस, तो हो गई टोटल टॉलरेंस चालीस माइक्रोन की। अब हम चालीस माइक्रोन को तीन से डिवाइड करेंगे तो ऑलमोस्ट तेरह माइक्रोन, यानी कि तेरह माइक्रोन में हमें हमने इसकी ovality को कंट्रोल करना है, ठीक है। ये फॉर्मूला होता है ovality की टॉलरेंस को कैलकुलेट करने का, ठीक है दोस्तों। दोस्तों circularity और ovality को कंट्रोल करने के लिए नए नए मेथड डेवलप हुए हैं मार्केट में, उनमें से एक है envelop condition, ठीक है। envelop condition क्या होता है, जहां भी डायमीटर के साथ में आपको ई लिखा हुआ मिले उसका मतलब यह है कि वहाँ पे envelop condition लगी हुई है और ये जनरली डायमीटर पे ही लगती है, ठीक है। envelop condition में तीन कंडीशन होती है, एक होता है जी एक्स, जी एक्स का मतलब होता है टू पॉइंट लोवेस्ट डायमीटर, और एक होता है L P max, L P max का मतलब होता है टू पॉइंट हाईएस्ट डायमीटर, एक होता है L S Q, L S Q का मतलब होता है एवरेज डायमीटर। दोस्तों ये जो मेथड है ये जनरली जैपनीज और जर्मन कंपनियां ही इसको अडेप्ट कर रही हैं। तो क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। सपोज that ये कोई डायमीटर है आपका और इसमें एरर है, तो इसका जी एक्स क्या होगा, जी एक्स होगा टू पॉइंट लोवेस्ट डायमीटर। मान लीजिए आपका लोवेस्ट डायमीटर एक यहाँ पे है लोवेस्ट पॉइंट और दूसरा यहाँ पे है, तो इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होगा और उन डिस्टेंस से जो डायमीटर बनेगा, सपोज that ये आपका डायमीटर बना, ठीक है, ये सपोज दैट ये आपका डायमीटर बना लोवेस्ट, ठीक है। इन दोनों को ऐड करने के बाद जो डायमीटर बनेगा वो हो जाएगा आपका जी एक्स। और दूसरा एल पी मैक्स क्या होता है, टू पॉइंट हाईएस्ट डायमीटर। मान लीजिए इसका हाईएस्ट डायमीटर एक ये है, दूसरा हाईएस्ट डायमीटर एक ये है, कोई भी हो सकता है, मान लीजिए ये है या ये है। तो जो इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होगा और इन डिस्टेंस से जो आउटर डायमीटर बनेगा डिस्टेंस के होते हुए, वो हो जाएगा एल पी मैक्स, ठीक है। और एल एस क्यू क्या होगा, इसका जो एवरेज डाया होगा, एवरेज डाया वो हो जाएगा एल एस क्यू, ठीक है दोस्तों। ये होती है envelop condition. ये जनरली वहाँ लगती है जहाँ पे कोई डायमीटर क्रिटिकल होगा, ठीक है। उसको circularity और उसकी ovality को कंट्रोल करने के लिए envelop condition लगाते हैं। सपोज that मान लीजिए ये कोई डायमीटर है आप, ठीक है, किसी कंपोनेंट में इतना बड़ा, इतनी डेप्थ, इसकी डेप्थ है कुछ भी हो सकती है, बीस एम एम, पचास एम एम, ये कोई डायमीटर है, इस पर envelop condition लगी हुई है। तो सपोज दैट, और इसमें जो फिटमेंट होना है वो किसी बियरिंग का या किसी शाफ्ट का फिटमेंट होना है जो कि रोटेशनल मोशन करेगा, यानी कि इसमें एक बार फिट नहीं होगा, वो इसमें बार बार रोटेट करता रहेगा, ठीक है। तो उसमें जी एक्स कंडीशन लगी, इसका डायमीटर दे दिया सपोज दैट पचास एम एम और टॉलरेंस दे दी प्लस बीस माइक्रोन या दस माइक्रोन मान लो, ठीक है। तो समझो ये कितना क्रिटिकल है, प्लस में दस माइक्रोन की टॉलरेंस दी हुई है और माइनस में जीरो जीरो, ठीक है। तो ये समझो कि कितना क्रिटिकल है। इसमें envelop condition लगी हुई है। envelop condition का मतलब ये है कि जी एक्स को कैलकुलेट करना है, यानी कि जी एक्स में डायमीटर कितना आया, और एल पी मैक्स को कैलकुलेट करना है कि एल पी मैक्स का डायमीटर कितना आया, उनको कंट्रोल करना है। अब इसमें ना तो circularity दी हुई है ना ovality दी हुई है। इसका मतलब ये है कि ovality कितनी चलेगी इसमें, दस माइक्रोन का वन थर्ड करेंगे तो तीन माइक्रोन, तो ये ऑलमोस्ट इसमें तीन माइक्रोन या चार माइक्रोन की में ही आपको डायमीटर जो है वो कंट्रोल करना है, जी एक्स को भी और एल पी मैक्स को भी, यानी कि एल पी मैक्स और जी एक्स दोनों के बीच में चार माइक्रोन से ज़्यादा का डिफरेंस नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये होता है जी envelop condition. दोस्तों इस वीडियो में भाई इतना ही। अगर समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उन्हें भी कोई सीखने का मौका मिले। दोस्तों कुछ डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।